श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल शिव भक्ति मार्ग में। आप सभी के ढेरों कमेंट्स आ रहे थे मेरे पास नवरात्र में पशुपति व्रत हम किस प्रकार से करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा दुविधा की स्थिति चल रही है, नौ दिन नवरात्र चल रही है, साथ ही साथ गणगौर पर्व भी चल रहा है, तो फिर ऐसे में क्या उद्यापन करना ठीक रहेगा? नया व्रत हमें कब से लेना चाहिए? नवरात्रि में उद्यापन हम करें कैसे, या फिर जो हम पहले से व्रत करते आ रहे हैं उन्हें कैसे कंटिन्यू करें? तो बहुत सारे आपके डाउट्स थे, क्योंकि भक्त बहुत ही प्रयासों से व्रत करते हैं तो उन्हें लगता है सारे व्रतों की जो हमारी मनोकामना है वो पूर्ण हो जाए और हमसे कोई गलती ना हो। तो ऐसे में आप सभी के डाउट्स दूर करते हुए मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो आप लोग के साथ में शेयर करा जाए जिसमें आपको आपके सभी प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे, परंतु वीडियो को थोड़ा सा ध्यानपूर्वक सुनिएगा जिससे कि आपसे कोई जानकारी मिस ना हो जाए। तो चैनल पर यदि पहली बार आ रहे हैं और मेरी आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं तो शिव भक्ति मार्ग को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए हम वीडियो का प्रारंभ करते हैं। सबसे पहला प्रश्न हम ले लेते हैं, नवरात्र में पशुपति व्रत करना कैसे है? तो एक चीज आप ध्यान से सुनिएगा, पहला मंगलवार जो नवरात्र में पड़ रहा है हमें वो पंद्रह तारीख को पड़ रहा है, क्योंकि आप जानते होंगे नवरात्र नौ अप्रैल दो हज़ार चौबीस में शुरू हुई थी और साथ ही साथ सत्रह अप्रैल दो हज़ार चौबीस यानी बुधवार के दिन समाप्त हो जाएगी। तो ऐसे में जो सोमवार हमें प्राप्त होगा वो हो रहा है सप्तमी तिथि के दिन, यानी कि पंद्रह अप्रैल के दिन हमें सोमवार प्राप्त हो रहा है। तो यदि आप व्रत उठाने के बारे में सोच रहे हो तो व्रत अभी बिल्कुल मत उठाइएगा, क्योंकि जो नौ दिन होते हैं वो माता की आराधना के लिए हमें मिलते हैं और यदि आप नौ दिनों के व्रत कर रहे हो तो फिर ऐसे में पशुपति व्रत किया भी नहीं जा सकता, क्योंकि मैं शुरू से आप लोगों को बताती आ रही हूँ, जब भी कोई विशेष तिथियां होती हैं, जैसे एकादशी हो गई, नवरात्रि के व्रत तो आपके हो गए, कोई चतुर्थी के व्रत हो गए, उनके साथ में पशुपति व्रत कभी भी नहीं किया जाता। दोनों व्रतों को आप मिक्स नहीं कर सकते। जो नवरात्र के व्रत होते हैं वो अलग होते हैं और जो पशुपति व्रत होते हैं वो केवल पांच की संख्या में किए जाते हैं और पशुपति व्रत को किसी अन्य व्रत के साथ आप मिला नहीं सकते। तो जब भी आप पशुपति व्रत करने के बारे में सोच रहे हैं तो यदि नवरात्र के नौ दिनों के आप व्रत करते हो तो साथ में व्रत नहीं किया जाएगा। हाँ, अब एक प्रश्न मेरे पास ये भी आएगा कि दीदी सोमवार के दिन यदि हम नवरात्रि के व्रत नहीं कर रहे हैं तब हम क्या करें? तो एक चीज को पहले ध्यान से समझिए आप, क्योंकि नवरात्र की जो पंद्रह तारीख की सोमवार पड़ रही है, सप्तमी तिथि पड़ रही है, कुछ लोग उस दिन व्रत करते हैं क्योंकि कुछ लोग अष्टमी का पूजन करते हैं। तो यदि सप्तमी का व्रत रख रहे हो तो आप वैसे भी इस व्रत को नहीं कर सकते, और यदि कुछ लोग नौमी पूजते हैं तो वो लोग अष्टमी का व्रत करते हैं। तो ऐसे में यदि आप नौ दिनों के व्रत नहीं कर रहे हो तब फिर आप पंद्रह तारीख से व्रत उठा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। परंतु यदि आप सप्तमी का व्रत कर रहे हो नवरात्र की, या फिर नवरात्र के नौ दिन व्रत कर रहे हो, तो ना ही आप व्रत कर सकते हो, ना ही इस बीच आप उद्यापन कर सकते हो। इस बात का आप ध्यान रखिएगा।
हो गया क्लियर? अब कुछ कमेंट्स मेरे पास ये आ रहे थे जो गणगौर का पर्व चल रहा है, ऐसे में हम क्या करें? तो देखिए, यदि सबके रिवाज देखिए अलग अलग होते हैं, यदि गणगौर के व्रत चल रहे हैं तो साथ में पशुपति व्रत को मिक्स मत करिएगा। परंतु मेरे पास लास्ट ईयर कमेंट आए थे, दीदी हम लोग व्रत नहीं करते हैं, केवल पूजन अर्चन करते हैं, बाड़ी पूजते हैं या कुछ लोग दर्शन के लिए जाते हैं, तो ऐसे में क्या करें? तो यदि व्रत आप नहीं करते हो, बाड़ी नहीं पूज रहे, मतलब बाड़ी वगैरह पूजते हो, व्रत नहीं कर रहे सॉरी, तो फिर आप पशुपति व्रत को कर सकते हो। परंतु मैंने आप देखो सारी चीजें मैं आपको क्लियर कर रही हूँ। सप्तमी उस दिन पड़ेगी, सप्तमी का व्रत करते हो तो फिर पशुपति व्रत मत करिएगा। हो गया क्लियर? अब आप, आप आपको अब एक चीज और सुनिए ध्यान से, नया व्रत यदि आप उठाने के बारे में सोच रहे हो, क्योंकि कमेंट्स आ रहे थे नया व्रत हमें उठाना कब से है, तो मैं आप मेरी एक चीज को ध्यान से समझिएगा। जो नवरात्रि के जो व्रत होते हैं ना, वो यदि शुक्ल पक्ष में, क्योंकि शिव महापुराण में चैत्र मास को बहुत ही ज्यादा शुभ बतलाया गया है शास्त्र में, तो चैत्र मास के शुक्ल पक्ष का जो आपको सोमवार मिल जाए उससे यदि आप पशुपति व्रत उठाते हैं तो अति शुभ माना जाता है। तो ये जो आपको व्रत उठाने की जो तिथि मिल रही है वो मिल रही है बाईस अप्रैल को, सोमवार की तिथि आपको प्राप्त हो रही है। इस दिन से आप अपना नया व्रत प्रारंभ कर सकते हो, बहुत ही ज्यादा शुभ समय बतलाया गया है। अब कुछ कमेंट्स आ रहे थे, यदि जो लोग पहले से व्रत कर रहे हैं, जैसे अगर मैं मेरी खुद की बात करूं तो मैंने आठ तारीख के दिन व्रत उठाया था, आठ अप्रैल को सोमवार के दिन। तो अभी पंद्रह तारीख जो पड़ेगी उस दिन मैं व्रत नहीं करूंगी। क्यों नहीं करूंगी? क्योंकि सप्तमी तिथि भी पड़ रही है और नवरात्र का मेरे नौ दिन के व्रत भी चल रहे हैं। तो ऐसे में यदि आपके साथ भी यही स्थिति है तो आप व्रत नहीं करेंगे। बाईस अप्रैल के दिन जो आपका दूसरा व्रत पड़ेगा आप उस दिन पूजन अर्चन मंदिर जाकर कर कर आएंगे। सारी वीडियोस मैंने डिटेल में चैनल पर डाली हुई है, तो कुछ भी डाउट्स हो तो आप वहां जाकर देख सकते हो। तो आपको क्लियर हो गया, पंद्रह अप्रैल को आपको जो व्रत पड़ रहा है वो ना करें, बाईस अप्रैल से आपको अपने व्रत का प्रारंभ कर देना है। और यदि इस बीच आपको लगता है कुछ आपके कमेंट्स अभी भी हैं जो आपको प्रश्नों के उत्तर नहीं मिले हैं, तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बिल्कुल पूछ भी सकते हो, मैं उत्तर देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। और नवरात्र के ये जो नौ दिन है ये विशेष रूप से माता की आराधना के दिन ही माने जाते हैं, तो इस दिन माता रानी का पूजन अर्चन करें। और अभी भी कुछ कमेंट्स हो तो मुझसे कमेंट करके बिल्कुल आप पूछ सकते हो। आशा करती हूँ वीडियो जानकारी अच्छी लगी होगी, लाभप्रद लगी होगी। थोड़ी सी भी समझ में आई हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ इसे अपने अन्य प्रियजनों के साथ भी जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता रानी दोस्तों।